कहते हैं कि जिन रास्तों पे विकास अगर आपको पहुंचाना है, विकास मतलब विकास तिवारी नहीं, विकास, तो उन रास्तों पे सड़कों का होना काफ़ी अनिवार्य है। और मैं आपको बता दूं कि पूरे देश में सिर्फ बस्तर की सड़कें ऐसी होती हैं जिसमें मुरुम, डामर, रेती, गिट्टी के अलावा जवानों का खून भी लगता है। अगर यहाँ पे जवान अपना खून ना दें तो सड़क निर्माण कर पाना संभव नहीं है। और इसके बाद की और एक कहानी इसी से जोड़कर बताऊंगा, पूरा आप वीडियो देखिएगा। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूं और आप Bastar Talkies देख रहे हैं। दरअसल इस वक्त हम लोग जो हैं बस्तर जिले के दरभा ब्लॉक के कोलेंग और चांदामेटा इलाके में बन रही सड़क पे पहुंचे हुए हैं। ये जो सड़क का निर्माण आप देख रहे हैं तीव्र गति से चल रहा है। अभी सड़क ऐसे नहीं चल रहा है, इसके लिए कितनी बलिदान दिए गए हैं ये भी बता दूं। घनघोर जंगल है और आप देखें कि कितने पेड़ों की बलि दी गई है, उसके बाद ये सड़क बनाई जा रही है जिससे कि विकास पहुंच सके, उस ओर शांति पहुंच सके, उस ओर में जो लोग जो मुख्य धारा से कटे हुए हैं वो लोग मुख्य धारा से जुड़ सकें। ऐसे में सरकार करोड़ों रुपए खर्च करती है और सारी व्यवस्थाएं देती हैं। अब आप देखें कि सड़क निर्माण में आपको मजदूर चार से पाँच की संख्या में दिख रहे होंगे, मशीनों से काम हो रहा है, लेकिन जवान आप देखें कि फोर्टी सेवन लेके लगभग पचासों की संख्या में आपको जंगलों के अंदर मिलेंगे। ये जवान अभी भी सर्चिंग पर हैं, इसलिए सर्चिंग पर हैं कि यहाँ पे जब माओवादी जो है सड़क निर्माण में किसी तरह की असुविधा उत्पन्न न करें। और दिन भर ये जवान सुबह से ही इस तपती दोपहरी में धूप में भूखे प्यासे या जो खाना मिल जाए उसे खाकर सिर्फ इस सुरक्षा को देते हैं कि सड़क का निर्माण अच्छे से हो सके। दादा, कितने बजे से आते हो आप लोग ड्यूटी में?
हम लोग आठ बजे से शाम का साढ़े छः बजे तक।
शाम साढ़े छः बजे। इस दौरान खाना वाना पानी कैसे करते हैं आप लोग?
वो पानी वानी लेके आ जाते हैं, खाना वाना छोड़ देते हैं।
खाना छोड़ देते हैं और दिन भर यहीं जंगल में रहते हैं।
जी। हाँ दिन भर यहीं पर।
क्या क्या सिक्योरिटी देते हैं, क्या मतलब डर है यहाँ पे?
मतलब वो अंदर वाले जो नक्सली है, नक्सली लोग, उन लोग गाड़ी वाड़ी जला देते हैं, उसी चक्कर में वो पूरा वो सुरक्षा दे रहे हैं गाड़ी में।
नक्सली लोग। अच्छा अच्छा दादा, एक बात बताओ मेरे को कि जैसे आप लोग तो सुने होंगे, आप कौन से डिपार्टमेंट में हैं? सीएफ में हैं, एसटीएफ में, सीआरपीएफ?
हाँ जिला बल में है। जी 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 जी
जिला बल में है। बस्तर में जो सड़क बनती है उसमें हमेशा जवान सुरक्षा देते हैं।
जी।
कई बार सुने हैं कि सड़क बनाते समय मुठभेड़ हो जाती है, तो मुठभेड़ होती है उसमें आपके कई साथी जवान घायल हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं।
जी।
तो ऐसे कई आपके साथी होंगे जो जवान शहीद हुए होंगे या घायल हुए होंगे?
नहीं, अभी तक इधर तो नहीं हुआ है ये वाला में बस।
बस्तर में मतलब अलग अलग इलाकों में बहुत बार हुआ है।
हाँ हाँ, तो वो तो बहुत बार हुआ है वैसे। जी
अच्छा, ऐसे में एक सवाल मेरे मन में उठता है कि जब जवान अपनी जान जोखिम में डाल के सड़क बनाते हैं, इस सड़क से आप लोगों को तो गुजरना नहीं है ग्रामीणों के लिए, ऐसे में आप लोग देखे हो कि कई बार सड़क उखड़ जाती है, उसमें बहुत भ्रष्टाचार भी होता है।
जी जी जी
तो उस समय आप लोग को कैसा तकलीफ होता है कि हम लोग बताओ जान जोखिम में डाल के सड़क बनाएं?
जी होता है। उस समय तो बहुत दुख होता है, ये सब उखड़ उखड़ जाता है तो मतलब इतना सुरक्षा दे रहे हैं उसके बावजूद भी अच्छा से नहीं बनता है तो दुख तो होगा उसमें।
हम्म। दुख होता है।
जी।
दरअसल मैं यही सुनाना चाह रहा था आपको कि बस्तर के अंदरूनी इलाकों में जब सड़कें बनती हैं तो ऐसे जवान अपनी पसीना और खून बहाकर सड़कों को सींचते हैं। और उसके बाद आपको बताऊं कि पहली बारिश में कई सड़कें हैं जो बिखर जाती हैं, उखड़ जाती हैं। एक पेटी कॉन्ट्रैक्टर हैं, इनसे मेरी बात हो रही थी। क्या नाम है आपका?
गुलाब सिंह।
गुलाब सिंह जी, ये बताएं कि आप यहाँ पेटी कॉन्ट्रैक्टर हैं।
हम्म।
अभी आप बता रहे थे कि आप अंदरूनी इलाकों में भी कई सड़कों का काम करवा चुके हैं।
की है।
कहाँ कहाँ पे करवाए हैं अंदरूनी इलाकों में?
सुकमा में करवा दिए हैं, बीजापुर में करवाए हैं और भोपालपट्टनम में करवाए हैं और अभी ये काम चल रहा है।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा गुलाब जी, ये बताएं कि क्या खतरा रहता है अंदरूनी इलाकों में जब आप सड़क बनवाते हैं तो?
वही गाड़ियों को आग के हवाले कर देना या स्टाफ के साथ मारपीट कर लेना। इस
कभी हुआ है आपके स्टाफ के साथ मारपीट या गाड़ी जलाने का काम?
दो हज़ार सत्रह में हुआ था, ग्यारह महीने में था, नेमेड़ कोटरू में गाड़ियाँ जलाई थी, मारपीट भी हुआ था लड़कों के साथ में।
हम्म। कितनी गाड़ियाँ जलाई थी?
उस समय अपना तीन गाड़ी जला दिया था।
तीन गाड़ी जलाए थे।
हाँ सर।
ठीक है। तो ये पेटी कॉन्ट्रैक्टर हैं, ये बता रहे हैं कि इस तरह की घटनाएं, ये पेटी कॉन्ट्रैक्टर हैं और बस्तर के अंदरूनी इलाकों में सड़क का निर्माण करने वाले कई ठेकेदारों के साथ ऐसी दर्जनों घटनाएं हुई हैं जिसमें उनकी दर्जनों गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया गया है, करोड़ों रुपए का नुकसान भी हुआ है। मैं बस ये बताना चाह रहा हूँ आपको कुल मिलाकर कि सड़क का निर्माण कितना कठिन है बस्तर में और कैसे जवान अपना खून पसीना बहा के सड़क का निर्माण कराते हैं। और ये वीडियो आप पूरा देखिएगा, क्योंकि सबसे पहले मैं सोचा कि सड़क का निर्माण हो कैसे रहा है ये आपको दिखा दूं कि घने जंगलों में बड़े-बड़े पेड़ों को काटा गया, जवानों से सुरक्षा दी गई और इस दौरान पूरे खतरे के बीच में सड़क का निर्माण किया गया। अब इस वीडियो के दूसरे भाग में आप देखेंगे कि सड़क निर्माण होने के बाद कैसे वो सड़क साल भर भी नहीं टिकती है। ये सवाल उठता है उन अधिकारियों पे जो इन सड़कों को पास करते हैं और ठेकेदारों को पैसा देते हैं कि जब आप सड़क करोड़ों रुपए की बनाते हैं ना, तो सड़क का एक पाँच साल का उसका उम्र होता है कम से कम, लेकिन सड़क आपको साल भर के अंदर ही मटिया मेट मिलेगी। इस सड़क को आपको मैं उस सड़क को दिखाऊंगा, दरअसल दरभा से लेकर चांदा मेटा तक सड़क बन रही है। फिलहाल ये सड़क कोलेंग से लेकर चांदा मेटा तक बन रही है और मैं आपको कोलेंग से लेकर दरभा के बीच की सड़क जो अभी साल भर पहले बनी है वो भी इसी वीडियो में आप आगे देखिए। तो देखा आपने, दरअसल मैं जिस सड़क को बनाने की और उसकी चुनौती की बात कर रहा था, ये वही सड़क है। दरभा से लेकर चांदा मेटा तक इस सड़क का निर्माण प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना विभाग के द्वारा किया जा रहा है। और मैं आपको बताऊं कि दरभा से लेकर कोलेंग तक की सड़क जो है तैयार हो गई है।
आ, मैंने डिपार्टमेंटल तौर पर पूरी जानकारी तो नहीं ली है, लेकिन जो जानकारियाँ मैंने हासिल की अभी तक कि इसमें 11 करोड़ रुपए खर्च कर किए जा चुके हैं और इस सड़क को बने अभी एक साल भी नहीं हुआ है। अब आप सड़क की स्थिति देखिए, अभी ये सड़क एक साल भी नहीं हुई है और ये सड़क की स्थिति है कि ये सड़क आपके हाथों में आ जा रही है। सड़क से जो विकास आता है वो विकास आपके हाथों में आके खिलखिला रहा है और बता रहा है, मुंह चिढ़ा रहा है। दरअसल ये सड़क को बनाया गया था कि सड़क जब बन जाएगी तो यहाँ के ग्रामीणों को मुख्य धारा से जोड़ा जा सकेगा और मुख्य धारा से जोड़ने के बाद इस इलाके से नक्सलवाद को पूरी तरह से समाप्त किया जा सकता है। अब आप सोचिए कि सरकार और ख़ासकर सुरक्षा बलों की मनोस्थिति को समझिए। इस सड़क को बनाने के लिए ही मैं स्पेशली आपको दिखाने के लिए इस इलाके में आया हूँ और सबसे पहले मैंने इसी सड़क के अंतिम छोर पर निर्माण हो रहे सड़क निर्माण कार्य के पास जो जवान मौजूद थे उनसे बातचीत कराई और उनसे भी पूछा। इस सड़क का जब निर्माण किया जा रहा था तो उन्हीं जवानों के द्वारा इस सड़क को भी सुरक्षा दी जा रही थी। और मैं आपको बता दूं कि इस इलाके में जब सड़क नहीं बनी हुई थी उस दौरान आए दिन माओवादियों से जवानों के मुठभेड़ की खबरें आकर निकल कर आती थी बाहर। लेकिन जब सड़क निर्माण हुआ तब कुछ इलाके में थोड़ी सी शांति आई है, फोर्स आ गई है और कैंप लग गए हैं और ग्रामीण अब इस सड़क का उपयोग भी कर रहे हैं। लेकिन हकीकत में फ़ायदा किसको हुआ? हकीकत में वो ग्रामीण जो पहले यहाँ कच्चे रास्ते से पैदल आया करते थे, अब इस डामर की सड़क पर भी पैदल ही आते हैं। और फ़ायदा किसको हुआ? तो फ़ायदा हुआ इस भ्रष्ट सड़क को बनाने वाले ठेकेदार का। अब आप देखिए सड़क जो है हाथ में आ गई है और गाड़ियों से चलते चलते जो है किनारे पहुंच गई है। इसको अगर आप हाथ से उठाएंगे तो ये सड़क ऐसे ही हाथों में आती है। और इसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ 11 करोड़ रुपए लगे हैं। बस्तर का हर सड़क करोड़ों रुपए खर्च करवाता है अपने निर्माण के लिए और उस सड़क की स्थिति अपने पूरे उम्र से पहले ही ख़त्म हो जाती है। मुझे लगा कि इस तस्वीर को आपको दिखाना चाहिए ताकि सवाल पूछा जाए उन नेताओं से जो करोड़ों रुपए की सौगात आदिवासियों को देते हैं सड़क निर्माण के नाम पर। सवाल होना चाहिए उन अधिकारियों से जो दम भरते हैं कि इन सड़कों के निर्माण के बाद ग्रामीणों को मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध करवाई जा सकेंगी। उनसे सवाल होना चाहिए कि ग्रामीणों के विकास के लिए आप सड़क बना रहे हैं या अपने विकास के लिए सड़क बना रहे हैं। कारण ये है कि जिन सड़कों पर जवान अपने खून बहा देते हैं उन सड़कों पर अगर आप डामर नहीं बहा सकते अच्छी क्वालिटी का, तो आखिर ये झूठा दावा किसके लिए कर रहे हैं? आखिर किसके लिए दम भरते हैं? किसके लिए सौगात आप पेश करते हैं? ग्रामीणों को कितना फ़ायदा होता है? ऐसे ही तमाम सड़कें, सैकड़ों सड़कें बस्तर के अंदरूनी इलाकों में बनाई जा रही हैं और प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना से लेकर पीडब्ल्यूडी जैसे विभाग, इनके अधिकारी लाखों से करोड़ों रुपए कमाकर लाल हो जा रहे हैं। मुझे लगता है कि मेरे इस सवाल के बाद अधिकारियों को तकलीफ ज़रूर होंगी, क्योंकि ऐसे अंदरूनी इलाकों पर आकर उनकर पोल खोलने पर वे उसे अपना दुश्मन ज़रूर मानेंगे। मुझे ऐसी दुश्मनी पसंद है जो कि ग्रामीणों के हित पे हो, ग्रामीणों के लाभ के लिए हो, क्योंकि ग्रामीणों पर एहसान लाद कर आप अपने आप को मालामाल नहीं कर सकते। आपको भी ये सवाल करना होगा। अगर लगे कि इस पर सवाल उठना चाहिए तो आप Bastar Talkies को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।